बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस लेक्चर में हम Sanat Tajnees को पढ़ने जा रहे हैं। इल्म बदीह में ये एक सनत है और इस लेक्चर में हम Sanat Tajnees की तारीफ़ और Sanat Tajnees को अशार से समझने की कोशिश करेंगे और अशार में इसकी वजाहत की जाएगी, जिससे इंशाअल्लाह ताला Sanat Tajnees हमारे लिए समझनी आसान हो जाएगी। सबसे पहले तारीफ़ देखते हैं। तो Sanat Tajnees में जो लफ्ज़ तजनीस है उसके लुग़वी मानी क्या हैं? तो उसके लुग़वी मानी एक जिन्स या एक किस्म होने के हैं। तो तजनीस के लुग़वी मानी है एक जिन्स होना या एक किस्म का होना, ये इसके लुग़वी मानी आपको लुग़त में मिलेंगे। इल्म बदी की इस्तिलाह में Sanat Tajnees किसको कहते हैं? तो इल्म बदी की इस्तिलाह में कलाम में दो या ज़्यादा अल्फाज ऐसे लाना जो तलफ़्फ़ुज़ या तहरीर में एक जैसे हों मगर माने में मुख्तलिफ़ हों, Sanat Tajnees कहलाती है। तो इस तारीफ़ में हमें ये पता चल गया कि Sanat Tajnees क्या है। तो Sanat Tajnees ये है कि दो या ज़्यादा अल्फाज हम कलाम में ऐसे लाएँ, ख्वाह नसर में या शायरी में, जो तलफ़्फ़ुज़ में भी एक जैसे हों, बिल्कुल एक जैसे हों पढ़ने में और या फिर लिखने में एक जैसे हों। अगर तलफ़्फ़ुज़ में नहीं है, लिखने में एक जैसे हैं, थोड़ा एराब का फ़र्क है, ज़बर ज़ेर पेश का, बाकी हरूफ ताजी उसके एक जैसे हैं तरतीब से, लेकिन लिखने में या तलफ़्फ़ुज़ में एक जैसे तो हैं, लेकिन जब हम मानी पर गौर करते हैं तो उन दोनों के मानी में फ़र्क है। तो ये खूबी जो है ये किसी शेर में या किसी नसर के हिस्से में ये Sanat Tajnees की खूबी है। आपने ज़ूमानी अल्फाज पढ़े होंगे कि जो दिखने में तो एक जैसे होते हैं लेकिन मानी में फ़र्क होता है। जैसे लफ्ज़ सोना, अब सोना एक धात है जिसे हम गोल्ड कहते हैं, और इस तरह नींद को भी हम सोना कहते हैं। तो अब देखें पढ़ने में और लिखने में एक जैसे हैं लेकिन मानी में, मफ़हूम में फ़र्क है। जैसे कान खोदने की जहाँ से मादनियात निकाली जाती हैं और एक कान जो जिस्म का एक जुज़ हिस्सा है, तो अब लिखने में और पढ़ने में बोलने में एक जैसे हैं लेकिन मानी में फ़र्क है।
तो इसी तरह के अगर अल्फाज अशार में, कलाम में आ जाते हैं तो वो खूबी जो होगी उस शेर में या कलाम में, तो वो Sanat Tajnees कहलाएगी। अब इसकी बहुत ज़्यादा अक़साम हैं, लेकिन हमारी निसाबी किताब में जो दो अक़साम बताई गई हैं हम उसको ही पढ़ते हैं और उनको ही समझने की कोशिश करते हैं। वो दो जो अक़साम हैं हमारी निसाबी किताब के हिस्से में, वो है तजनीस ताम और तजनीस मुहर्रफ़। ये लफ्ज़ मुहर्रफ़ नहीं है, लफ्ज़ मुहर्रफ़ है। तो तजनीस ताम और तजनीस मुहर्रफ़। तीसरी एक किस्म है तजनीस मुज़ारे, वो हमारे निसाबी कोर्स का हिस्सा नहीं है। तो इंशाअल्लाह हम इन दो अक़साम को पढ़ते हैं और इनको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तजनीस ताम को देखते हैं। तो तजनीस का तो लुग़वी माना हमें पता चल गया। ताम के लुग़वी माना होते हैं मुकम्मल करने के, ताम कहते हैं मुकम्मल होना। और इल्म बदी की इस्तिलाह में तजनीस ताम क्या है? कलाम में ऐसे अल्फाज लाना जो इमला के लिहाज से तो एक जैसे हों मगर दोनों का मतलब जुदा हो, तजनीस ताम कहलाता है। यानी मुकम्मल तौर पर दो अल्फाज या दो से ज़्यादा अल्फाज एक जैसे हों, यानी एराब का भी फ़र्क ना हो, यानी ज़बर ज़ेर पे जैसे एक लफ्ज़ के ऊपर है दूसरे लफ्ज़ के ऊपर भी उसी तरह हो, और अदद के एतबार से भी उसके जो हुरूफ़ तहज्जी हैं एक जैसे हों और तरतीब भी एक जैसी हो, बिल्कुल एक जैसा, हम शक्ल अल्फाज बिल्कुल एक जैसे हों लेकिन दोनों के मानी में फ़र्क हो, तो आप उसे तजनीस ताम कहेंगे। जैसे हम अब अशार से समझते हैं और आपको इसमें अच्छी तरह समझ आ जाएगी। देखें, सबसे पहला शेर है, चमन में किसने इलाही निगाह डाली आज। चमन में किसने इलाही निगाह डाली आज, जो खिलखिलाती है गुल की हर एक डाली आज। अब इस शेर में आप देखें दो दफ़ा डाली आया है, एक पहले मिसरे में निगाह डाली और एक दूसरे मिसरे में एक डाली। अब डाली और डाली देखें एक जैसे अल्फाज हैं बिल्कुल, और इनके एराब ज़बर ज़ेर पेश भी एक ही जैसा है बिल्कुल, लेकिन दोनों के मानी में फ़र्क है। क्या फ़र्क है? निगाह डाली यानी डालना, निगाह पड़ना, ठीक है, एक लफ्ज़ है निगाह डाली, निगाह डालना, निगाह पड़ना, जबकि दूसरे मिसरे में एक डाली, ये डाली से मुराद शाख है, शाख को कहा जाता है। तो लफ्ज़ तो एक जैसे हैं लेकिन दोनों के मानी में फ़र्क है, इसे हम यहाँ पर Sanat Tajnees ताम कहेंगे। दूसरा शेर ज़रा देखिए कि सब सहेंगे, बर्दाश्त कर लेंगे, सब सहेंगे हम अगर लाख बुराई होगी, पर कहीं आंख लड़ाई तो लड़ाई होगी। तो इस शेर में दो दफ़ा लड़ाई का लफ्ज़ आपको नज़र आ रहा है, दूसरे मिसरे में आ गया है।
और पहला जो है आँख लड़ाई, आँख लड़ाई जो है मुहावरतन कहते हैं इश्क करना, माशूकी, मोहब्बत करना। तो दूसरा जो लफ्ज़ है वो है लड़ाई। तो लड़ाई का मतलब है यहाँ पर लड़ना, यानी कि आप इंग्लिश में जिसे कहते हैं फ़ाइट करना, लड़ना। तो यहाँ पर दो दफ़ा लड़ाई आया है, लेकिन एक आँख लड़ाना तो वो है माशूकी करना, और दूसरा जो है वो लड़ाई है, उस लड़ाई से मुराद है लड़ना। तो अल्फाज एक जैसे हैं, एराब एक जैसे हैं, लेकिन दोनों के मतलब और मफ़हूम मानी में फ़र्क है। इकबाल की गज़ल का एक शेर आप देख सकते हैं, सबसे नीचे लिखा हुआ। इस शेर को समझें, जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में ज़मीनों में, जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में ज़मीनों में, वो निकले मेरे ज़ुल्मत खाना दिल के मकीनों में। तो इकबाल के इस शेर में जो आपको सनत तजनीस ताम नज़र आ रहा है वो है लफ्ज़ मैं, जिन्हें मैं, एक ये है लफ्ज़ और एक है आसमानों में। तो देखें यहाँ पर लफ्ज़ एक जैसे हैं, लेकिन कलमे की अकसाम आपने पढ़ी है, एक इसम फ़ेल हर्फ होती है। तो अगर ऐसे अल्फाज आ जाएं जो एक जैसे तो हैं लेकिन कलमे की अकसाम में मुख्तलिफ़ हैं, तो उसकी भी एक किस्म बनती है तजनीस ताम में। वो किस्म है सनत तजनीस ताम मुस्तौफ़ी। तो वो हमारी निसाब का हिस्सा नहीं है, लेकिन यहाँ पर हमें जो समझना है वो सनत तजनीस ताम ही है। तो मैं एक जिन्हें मैं से मुराद इसम है, इकबाल अपना कह रहे हैं मैं ढूंढता था। मैं जैसे कहता हूँ कि मैं बाज़ार जा रहा हूँ, तो इस मैं से मुराद है मैं अपने आप को कह रहा हूँ, इसम है। जबकि दूसरा जो आसमानों में जो लफ्ज़ है आसमानों में, तो ये आपको पता है, आपने हरूफ जार पढ़े होंगे, तो ये हरूफ जार में से एक हर्फ है मैं। आसमानों में, ज़मीन पर, जो मुरक्कब जारी में इस्तेमाल किए जाते हैं, तो ये लफ्ज़ मैं जो है ये हर्फ हरूफ जार में से एक हर्फ है। तो दोनों एक ही जैसे हैं, लेकिन एक इसम है, उससे मुराद इकबाल अपने आप को ले रहे हैं, और दूसरा जो है वो हर्फ जार है। तो इस एतबार से दोनों का जो मतलब और मफ़हूम और मानी है वो मुख्तलिफ़ है। लिखने में, पढ़ने में, एराब में एक जैसे हैं। तो ये जो है यहाँ पर मिसाल होगी सनत तजनीस ताम की। मुझे उम्मीद है सनत तजनीस ताम तो आपको समझ आ गई है। अब देखते हैं सनत तजनीस मुहर्रफ। अब मुहर्रफ के लुग़वी मानी जो हैं आप देखें तो किसी मतन में तब्दीली के आते हैं, मतन में तब्दीली के। और इल्म बदी की इस्तिलाह में सनत तजनीस मुहर्रफ किसे कहते हैं? कलाम में ऐसे अल्फाज लाना जो लिखने में, तहरीर में तो एक जैसे हैं मगर एराब में फ़र्क है। यानी कि आपको ज़बर ज़ेर पेश, आपको सुकून की हालत, ये आपको जो है वो नज़र आएगी कि मुख्तलिफ़ होती है।
और यहाँ पर आपको लिखने में, देखने में एक जैसे लफ्ज़ होंगे। अगर एराब ना लगाया जाए ज़बर ज़ेर पेश तो आप उनको समझेंगे कि एक जैसे लफ्ज़ हैं, लेकिन जब एराब लगाया गया या आपने गौर किया तो नज़र आएगा कि ज़बर ज़ेर पेश का फ़र्क है, बाकी अल्फाज बिल्कुल एक जैसे हैं। तो सनत तजनीस ताम में तो एराब भी एक जैसे होते थे, लेकिन मुहर्रफ में एराब जो हैं वो मुख्तलिफ़ होंगे। देखिए मिसालों से आप समझ जाएंगे। पहला जो शेर है, तेरा दर छोड़ के मैं और किधर जाऊंगा, घर में घिर जाऊंगा, सहरा में बिखर जाऊंगा। अब देखें यहाँ पर जो है आपको सनत तजनीस ताम भी नज़र आ रही है और मुहर्रफ भी नज़र आ रही है। तेरा दर छोड़ के मैं और किधर जाऊंगा और घर में, यहाँ पर भी मैं मैं जो है सनत तजनीस ताम जैसे हमने इकबाल के शेर में पढ़ा, यहाँ पर भी वही जो है इसकी मिसाल है कि एक जगह तो जो है अहमद नदीम कासमी कह रहे हैं तेरा दर छोड़ के मैं, तो ये मैं जो है अपने आप को कह रहे हैं, और घर में, यहाँ पर घर में जो है ये हर्फ हरूफ जार में से हर्फ है, लेकिन यहाँ पे साथ साथ सनत तजनीस से मुहर्रफ भी है। वो क्या है, घर में घिर। तो देखें घर और घिर, अब घाफ जो है उसके ऊपर आपको पहले हिस्से में ज़बर है, जबकि दूसरा घिर तो घाफ के नीचे ज़ेर है। तो घर और घेर देखें आपको नज़र आ रहा है कि अगर एराब नहीं लगे तो आपको नज़र आएगा एक जैसे हैं, दो हरूफ तहजी हैं इसमें और एक जैसे शक्ल के हैं, लेकिन एराब में फ़र्क है। एक घर अपने घर को कहते हैं जिसको आप अपना होम कहते हैं इंग्लिश में, या एक घिर जाना, घिर जाना का मतलब है घर वीरान हो जाना, उजड़ जाना, तो ये मुहावरा है। तो घिर जाना और घर दोनों अल्फाज एक जैसे हैं, एराब में सिर्फ फ़र्क है। तो यहाँ पर ये सनत तजनीस मुहर्रफ है। दूसरा शेर मुलाहिज़ा कीजिए, देखिए, गले से लगते ही जितने गिले थे भूल गए, वगरना याद थी हमको शिकायतें क्या क्या। तो एक गले से लगते ही, गले मिलना, ठीक है, और एक है गिले थे, गिले कहते हैं शिकवे शिकायत करना। तो गले और गिले, तो दोनों अल्फाज एक जैसे हैं, लेकिन आपको पढ़ने में भी मालूम हो गया होगा कि एक गले से लगते ही और दूसरा है गिले थे। तो एक के ऊपर ज़बर है गाफ के ऊपर और एक गाफ के नीचे जो है वो ज़ेर है। तो ये यहाँ यहाँ पर भी जो है सनत तजनीस मुहर्रफ की जो है वो आपको खूबी नज़र आ रही है। तीसरा शेर मुलाहिज़ा करें, देखें, ये भी न पूछा कभी सय्याद ने, शिकारी ने, कौन रहा कौन रिहा हो गया। यहाँ पर मैंने एराब लगाए हैं, अब आपको ज़्यादा वाज़ेह हो जाएगा। यहाँ पर लफ्ज़ रहा और रिहा, रिहा होना यानी छूट जाना, कैद से निकल जाना, रहा रहना, कौन रह गया हम जैसे कहते हैं। तो दोनों आपको अल्फाज नज़र आ रहे हैं, रहा और रिहा हो जाना। तो ये देखने में एक जैसे हैं लेकिन एराब में फ़र्क है, रे के ऊपर ज़बर और रे के नीचे ज़ेर। तो ये यहाँ पर भी ये खूबी है सनत तजनीस मुहर्रफ की। तो ये दो सनतें हैं जो हमारे निसाब का हिस्सा हैं। एक है सनत तजनीस ताम और एक है सनत तजनीस मुहर्रफ। और आसान है, मुश्किल नहीं है, जिन्स है एक जैसा होना। और सनत तजनीस ताम में जो है वो अल्फाज बिल्कुल एक जैसे हैं, जबकि मुहर्रफ में एराब का ज़बर ज़ेर पेश का फ़र्क होता है, बाकी दिखने में एक जैसे होते हैं। उम्मीद है कि इस लेक्चर में आपको सनत तजनीस ताम मुहर्रफ सनत तजनीस की मुकम्मल समझ आ गई होगी। और इंशाअल्लाह ताला कवायद और ग्रामर का सिलसिला जारी है। फ़र्स्ट ईयर की जो सनतें मुकम्मल हो गई हैं, सेकेंड ईयर की भी इंशाअल्लाह सनतें जो हैं वो मुकम्मल हो गई हैं। इंशाअल्लाह हम बाकी ग्रामर के हिस्से को देखेंगे और फिर जो हमारे बाकी जो असबाक रह गए हैं नसर से, शायरी से, वो इंशाअल्लाह हम मुकम्मल करते हैं। इंशाअल्लाह आपने मेरे लिए दुआ करते रहना और मेहनत करना है। अल्लाह ताला आपको खुश रखें, सलामत रहें। वस्सलाम।